हेलो एवरीवन, Competitive Exam में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज इस वीडियो में हम हिमाचल प्रदेश के सरकारी विभागों में जो है आउटसोर्स पर लगभग हज़ारों पदों के लिए रिक्विजिशन जो है Himachal Pradesh state electronic corporation को गई है, जिसका जो है आज मैं आपके लिए प्रूफ लेकर आ गया हूँ। अगर आप इसको देखना चाहते हो तो आप जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर जा कर के वहाँ पर रिक्विजिशन के सेक्शन में देख सकते हो कि कौन कौन सी वैकेंसियाँ जो है आउटसोर्स पर भरने भरी जा रही हैं, जिसमें कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये सभी जो है आपके वेंडर्स हैं जो ये आउटसोर्स भर्तियों को हिमाचल प्रदेश में करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि कौन कौन से विभाग जो है जिसमें ये वैकेंसीज निकली है। लेकिन आपको पता है कि आउटसोर्स भर्तियाँ जब निकलनी स्टार्ट हो जाती है तो आपको कमीशन के थ्रू जो है रेगुलर भर्तियाँ बहुत कम देखने को मिलेंगी। तो आप सभी जो है इसके रिगार्डिंग जो है आवाज़ उठा सकते हो, अदरवाइज़ आपको हिमाचल प्रदेश में बहुत ही कम जो है कमीशन के थ्रू भर्तियाँ देखने को मिलेंगी। तो मैं सभी से यही अपील करूँगा कि इसके लिए आवाज़ उठाइए, अदरवाइज़ जो है आपको हिमाचल प्रदेश में अब आउटसोर्स पे ही भर्तियाँ देखने को मिलेंगी। आप देख सकते हैं कि जो ऑफिशियल वेबसाइट पर ये रिक्विजिशन गई है, जिसमें आप देख सकते हैं कि tourism and civil aviation department के लिए जो है दो दिसंबर 2023 में ये रिक्विजिशन गई है। और रूरल डेवलपमेंट जो डिपार्टमेंट है, जिसमें कि आपके पास मिशन एग्जीक्यूटिव ब्लॉक लेवल और मिशन नॉन एग्जीक्यूटिव फार्म और आई एरिया कोऑर्डिनेटर और M I M I S office assistant के लिए आप देख सकते हैं कि कितने पद, लगभग 44, 42 और 14 और 10 पोस्ट के लिए ये रिक्विजिशन गई है। ये नेशनल हेल्थ मिशन जो है आपके हिमाचल प्रदेश, उसके तहत ये रिक्विजिशन गई है। तो आप देख सकते हैं कि कौन कौन सी कंपनियां जो है ये भर्तियां करती हैं, जिसमें आप देख सकते हैं जिसमें ये वेंडर्स के नाम यहाँ पर दिए गए हैं, जैसे कि A B enterprises, M S Balaji agrotech और उसके बाद मैंने आपको बताया था कि ब्यास इंफ्राबिल्ड जो कि मंडी की एजेंसी है, जिसके तहत जो है एन एच एम के थ्रू जो है आउटसोर्स भर्ती अभी हुई है, जिसका जो है इंटरव्यू और एग्ज़ाम लिया गया है। तो ये जो है आउटसोर्स एजेंसी है जो ये भर्ती करती है। उसके बाद आप देखेंगे कि यहाँ पर office of deputy commissioner Sirmaur के लिए जो है 22 पोस्टें यहाँ पर आप देख सकते हैं कि sanitation work part time basis पर ये फिल होंगी, जो कि आउटसोर्स पर रहने वाली है। और उसके बाद नेशनल हेल्थ मिशन के अंतर्गत, जैसे कि आपको पता है कि नेशनल हेल्थ मिशन के अंतर्गत लगभग बहुत सी वैकेंसियाँ देखने को मिल रही है। अभी भी आपको 1450 पद, और ये जो आप देख सकते हैं ये पिछली साल की रिक्विजिशन वहाँ गई है, लेकिन अभी तक जो है किसको ये टेंडर दिया गया है ये अभी पता नहीं है। आप देख सकते हैं ये है सर्टिफाइड योगा इंस्ट्रक्टर के, आप देख सकते हैं लगभग 2500 के करीब पद भरने के लिए रिक्विजिशन जो है स्टेट इलेक्ट्रॉनिक कॉरपोरेशन को गई गई है। तो आप देख सकते हैं कि हिमाचल प्रदेश का जितना भी हेल्थ वेलनेस सेंटर है वहाँ पर एक जो है गवर्नमेंट एक योगा इंस्ट्रक्टर रखेगा, तो ये जो है रिक्विजिशन गई है। आ, किस कंपनी के थ्रू ये भर्ती होगी ये अभी बता पाना मुश्किल है। तो आप देख सकते हैं कि सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस चंबा, वहाँ पर दे तेईस पोस्टें जो है कुक के लिए है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कहाँ कहाँ के लिए ये कुक रखे जाएंगे, तो यहाँ आप देख सकते हैं। और उसके बाद आप रिक्विजिशन दे सकते हैं कि ग्यारहवा जो है health and family welfare directorate यानी कि हेल्थ विभाग में जो है डाटा प्रोसेसिंग असिस्टेंट का एक पद है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसकी भी दिसंबर बारह में रिक्विजिशन गई है। और उसके बाद sport council and youth affair and sport देख सकते हैं कि वहाँ पर एक डाटा एंट्री ऑपरेटर की एक पोस्ट है, इसकी रिक्विजिशन गई है। और ropeway and rapid transport system के लिए एक पोस्ट के लिए जो है डाटा एंट्री ऑपरेटर की गई है। और हेल्थ विभाग में ही आप देख सकते हैं कि M I M I S operator जो होते हैं, जो कि ब्यास इंफ्राबिल्ड प्राइवेट लिमिटेड के थ्रू एंगेज किए जाएंगे, जिसमें आप देख सकते हैं कि ये ग्यारह पोस्टें जो है एम आई एस ऑपरेटर की यहाँ पर जो है रिक्विजिशन गई है, जिसको कि ब्यास इंफ्राबिल्ड ही इसकी भर्ती करेगा। और आप देख सकते हैं कि ropeway and rapid transport system में पीएन की एक पोस्ट के लिए रिक्विजिशन गई है। और district health and family welfare society Chamba में एमओ यानी कि मेडिकल ऑफिसर भी आपको आउटसोर्स पर देखने को मिलेगा, तो एक पोस्ट के लिए इसकी भी रिक्विजिशन गई है। और Himachal Pradesh forest development corporation जिसमें कि ड्राइवर की एक पोस्ट के लिए रिक्विजिशन यहाँ पर गई है। और उसके अलावा office of the principal government polytechnical Rohru college के लिए स्वीपर कम प्यून की दो पोस्टों के लिए रिक्विजिशन यहाँ पर गई है। और तो उसके बाद आप देख सकते हैं कि माइनिंग ऑफिसर बिलासपुर में जनरल मैनेजर और जूनियर ऑफिस असिस्टेंट के पोस्ट आप देख सकते हैं कि लगभग छः पोस्टों के लिए ये जो है रिक्विजिशन आपके दिसंबर 2023 में गई है। अब किसके माध्यम से ये भर्ती होगी ये कह पाना भी मुश्किल है, लेकिन इसकी रिक्विजिशन आउटसोर्स के लिए चली गई है, तो आप देख सकते हैं। और डिपार्टमेंट ऑफ पंचायती राज में आप देख सकते हो कि जूनियर इंजीनियर के एक सौ चौंसठ पद निकले गए, जिसमें आप देख सकते हैं कि बिलासपुर के लिए यहाँ पर जो है सात, चंबा के लिए सात और हमीरपुर के लिए तेरह और कांगड़ा के लिए पैंतीस, किन्नौर के लिए तीन और कुल्लू के लिए जो है तेरह और लाहौल स्पीति के लिए एक और मंडी के लिए बाईस, शिमला के लिए तेरह, सिरमौर के लिए सोलह और ऊना के लिए नौ पोस्ट के लिए रिक्विजिशन गई है। तो सबसे ज़्यादा जो है JE की पोस्ट के लिए रिक्विजिशन पंचायती राज विभाग में ये गई है। तो ये सारे जो पोस्ट है आउटसोर्स माध्यम से आपको देखने को मिलेंगी। और आप देख सकते हैं कि हिमाचल प्रदेश ट्रा, जो ट्रांसमिशन कॉरपोरेशन लिमिटेड है, जिसमें कि 84 पोस्टों के लिए ये रिक्विजिशन गई है, जिसमें कि आप देख सकते हैं कि computer operator, data entry operator, driver, peon, MTS, ये सारे पद जो है आपको आउटसोर्स पर देखने को मिलेंगे। यहाँ आप देख पा रहे होंगे कि कितने पद जो है, जिसमें कि आपके कंप्यूटर से लेकर कंप्यूटर ऑपरेटर से लेकर driver, data entry operator, PN, MTS, जो पीएन के थर्टी टू पद आपको देखने को मिल रहे हैं और अट्ठाईस पद आपको एमटीएस वर्कर के देखने को मिल रहे हैं। तो ये सारे पद जो है आउटसोर्स माध्यम से फिल हो रहे हैं। और डिपार्टमेंट ऑफ काउंसलर दे सकते हैं कि प्रिजन में काउंसलर की एक पोस्ट है। और डायरेक्टरेट एम्पावरमेंट में S C S T O B C में जूनियर ऑफिस असिस्टेंट हेल्पर की जो है यहाँ पर पोस्ट मेंशन नहीं की गई है, लेकिन यहाँ पर भी आउटसोर्स से काम लिया जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि department of social justice and empowerment में बारह पोस्ट जो है प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर या असिस्टेंट अकाउंटेंट या ऑफिस हेल्पर या जे ओ I T आप यहाँ पर दे सकते हैं। जे ओ I T की भी ये लगभग बारह जो यहाँ पर पद बताए गए हैं, ये जो है आउटसोर्स बेसिस पर यहाँ पर फिल किए जाएंगे। तो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये सब जो रिक्विजिशन है ये आपके आपको ऑफिशियल वेबसाइट जो Himachal Pradesh state electronic development corporation है उनकी वेबसाइट पे मिल जाएंगी कि किस किस विभाग के लिए कितने कितने पद जो है आउटसोर्स बेसिस पर जो है दिए गए हैं। तो ये आपको जल्दी ही इन एजेंसियों के माध्यम से देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि मैंने बताया था कि ब्यास इंफ्राबिल्ड जो जिन्होंने अभी नेशनल हेल्थ मिशन के आउटसोर्स के लिए इंटरव्यू लिया था, और उसके बाद आपके पास जो है यहाँ पर और भी कई जो है के डी आर जो जिसने हमीरपुर के लिए जो है अभी जो है इंटरव्यू लिया था, और शिमला के लिए भी आपको जो है यहाँ पर बता दूँ मैं किस एजेंसी के लिए अभी सुनने में जो आ रहा है, जो यहाँ पर एक एजेंसी है जो शिमला के अंतर्गत जो है ये आउटसोर्स भर्ती करेगी, जो यहाँ पर ये बताया गया है, जो ये मिस्टर शानांकी जो एक ये इंफ्रास्ट्रक्चर है इनको जो है शिमला का टेंडर दिया गया है, ये सुनने में अभी आ रहा है लेकिन अभी कंफर्म नहीं है। तो आप देख सकते हैं कि ये सारी जो जितने भी वेंडर्स है इनके माध्यम से ही हिमाचल प्रदेश में आउटसोर्स भर्ती होती है। तो आज की वीडियो आपको किस प्रकार की लगी, आप जो है आउटसोर्स के लिए आवाज़ उठाइए, तभी जो है ये भर्तियां बंद होंगी, अदरवाइज़ आपको हर डिपार्टमेंट्स आउटसोर्स से ही फुल, फुल जो है हो जाएगा और कमीशन के तहत बहुत ही कम भर्ती आपको देखने को मिलेंगी। तो आज की वीडियो आपको किस प्रकार की लगी, तो आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो। देन इसी प्रकार के फर्जी फर्दर अपडेट के लिए आप हमारे चैनल Competitive Exam से जुड़ सकते हो। धन्यवाद।